नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में डिटेल में कवर करेंगे बांग्लादेश प्रीमियर लीग 2023 का मैच नंबर 16 जो खेला जाएगा cov vs syl की टीमों के बीच में। अगर दोस्तों दोनों टीमों में कंपैरिजन किया जाए तो cov की टीम ने इस सीजन चार मैच प्ले किए, एक मैच वॉन करके आ रही, तीन मैचेज वो अपने लॉस करके आ रही है। वहीं syl की टीम ने इस सीजन पांच मैच प्ले किए, अपने पांचों ही मैच है वो वॉन करके आ रही है। और दोनों ही टीमों का इस सीजन बीपीएल 2023 में एक बार पहले भी आमना सामना हो चुका है, उस मैच को syl की टीम ने इजीली वॉन कर लिया। तो इस मैच में भी syl की टीम है वो डेफिनेटली स्ट्रॉन्ग टीम रहेगी cov के कंपैरिजन में। तो syl की टीम को फेवर करके आप इस मैच में अपनी फंटेसी की टीम है वो क्रिएट करके चल सकती हो। बाकी दोस्तों इस वीडियो में point to point and depth analysis आपको मिलेगा, तो वीडियो रहेगा इंपॉर्टेंट, वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लेना। तो दोस्तों इस मैच का वेन्यू रहेगा जहूर अहमद चौधरी स्टेडियम चट्टोग्राम बांग्लादेश में। यह मुकाबला आज शाम छह बजे स्टार्ट होगा। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो ओवरऑल एक बैलेंस विकेट है और इस विकेट के ऊपर एक्स्ट्रा सपोर्ट है वो पेसर गेंदबाजों को मिलता है। और इस सीजन बीपीएल 2023 में भी इस विकेट के ऊपर छह मैचेज खेले जा सके, जिसमें से दो मैच बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने, वहीं चार मैचेज यहाँ पे चेज करने वाली टीम ने वोन किए। इस विकेट के ऊपर थोड़ा चेज करना भी इजी रहता है दोस्तों। और स्कोर की बात की जाए तो 150 से 170 के समथिंग आप अपना ओवर स्कोर है वो एक्सेप्ट करके चल सकती हो। इसी के अंडर आपको ओवर स्कोर वो बनता हुआ नजर आ जाएगा। बाकी दोस्तों इस वेन्यू की एक्सपर्टों द्वारा प्रोवाइड जो भी फ्रेश पिच रिपोर्ट रहेगी और इस मैच की जो भी हमारी फाइनल टीम फाइनल सदस्य रहेगा, आफ्टर टॉस वाला लाइनअप के बाद आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ब्लू कलर के लिंक रहेंगे, सिंपली आप वहां पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल वो दोस्तों आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। जो भी हमारी फाइनल स्मॉल लीग की टीम रहेगी, मेगा कॉन्टेस्ट जीएल टीम के कॉम्बिनेशन रहेंगे, सब कुछ मिलेगा आपको इस टेलीग्राम चैनल पे। तो टेलीग्राम चैनल को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा दोस्तों, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, सिंपली आप वहां से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकती हो। अब बात कर लेते हैं दोस्तों क्या रहेगी cov की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना और यूट्यूब चैनल के ऊपर भी अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना, ताकि हम जो भी नेक्स्ट वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल जाए। cov की टीम की तरफ से दोस्तों लिटन दास और मोहम्मद रिजवान दोनों आपको ओपन करवाते हुए नजर आ जाएंगे। लिटन दास ने लास्ट मुकाबले में 40 और सैकी लास्ट मुकाबले में 32 रन की इनिंग खेली। ओवरऑल टी ट्वेंटी में 23 की ओर से रन करवाते हैं। फॉर्म अच्छी चली है, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके चला। रिजवान ने लास्ट मुकाबले में सैंतीस रन नाबाद बनाए, लास्ट मुकाबले में 18 बनाए। ओवरऑल टी ट्वेंटी में बयालीस की ओर से रन करवाती है। Mohammad Rizwan trump card pick रहेगी, जरूर से अपनी टीम में आप कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकती हो। इमरान काइल्स है, एक ओवरेज सा प्रदर्शन आपको कंटिन्यू करवा के दे रहे हैं। टी ट्वेंटी I में भी तेईस की ओर से रन करवाते हैं, तो ओवरेज पिक रहेगी। स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के दोनों कॉम्बिनेशन में आप अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो।
जॉनसन चार्लेस है, लास्ट मुकाबले में नंबर चार पे प्ले करने के लिए, लेकिन दोस्तों बैटिंग में अपना खाता नहीं खोल पाए, लेकिन एक हार्ड हिटर प्लेयर है, कभी भी आपको एक बड़ी इनिंग लगा के दे सकती है। तो जॉनसन चार्ल्स को आप अपनी टीम में कवर करके जीएल के कॉम्बिनेशन में जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकती हो। जाकिर अली आपको नंबर पांच पे बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाए, लास्ट मुकाबले में बाईस, सेकंड लास्ट मुकाबले में अपना खाता नहीं खोल पाए, थर्ड लास्ट मुकाबले में सत्तावन रन की नहीं खेली। ओवरऑल टी ट्वेंटी में उन्नीस की ओर से करवाते हैं, ऑरेंज पिक रहेगी। स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में आप कवर करके चल सकते हो। खुशदिल शाह लास्ट मुकाबले में दस प्लस दो विकेट निकाले, सेकंड लास्ट मुकाबले में तियालीस बनाए, प्लस चार ओवर की बॉल डालती हुई एक विकेट और थर्ड लास्ट मुकाबले में दो विकेट निकाल के दिए। खुशदिल शाह की फॉर्म अच्छी चली है, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में। खुशदिल शाह को आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी अपनी टीम में ट्राई करके चल सकते हो। मोसादेक हुसैन है, लास्ट मुकाबले में दो विकेट निकाले, सेकंड लास्ट मुकाबले में सत्ताईस बनाए, प्लस चार ओवर की बॉल डाली, विकेट नहीं मिला, उससे पहले एक मैच में एक विकेट निकाल के दिए। और इस पिक रहेगी मोसादेक हुसैन, स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में आप कवर करके चल सकते हो। अब ओरिंदर लास्ट मुकाबले में बैटिंग और बॉलिंग दोनों का मौका नहीं मिला दोस्तों, लेकिन सेकंड लास्ट मुकाबले में सात प्लस एक विकेट निकाला। ऑरेंज पिक रहेगी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में आप अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। तनवीर इस्लाम दो मैचेस खेले दोस्तों, छह विकेट निकाल के दे चुके हैं। लास्ट मुकाबले में दो और सेकंड लास्ट मुकाबले में तीन विकेट निकाले। इंपॉर्टेंट पिक इस मैच में भी रहेगी तनवीर इस्लाम। अगर दोस्तों यहाँ पर सीओवी का टीम फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करता है तो उस कंडीशन में तनवीर इस्लाम को आप जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकती हो। मोबिकुल इस्लाम है लास्ट मुकाबले में प्ले करने के लिए चार ओवर की बॉलिंग डाली, एक विकेट निकाला। ऑरेंज पिक रहेगी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में कवर करके चल सकती हो। हसन अली को दोस्तों आप ओनली जीएल ट्राई करके चलना। दो मैचेस खेले, दोनों मैचेस में चार चार ओवर की बॉलिंग डाली, हालांकि विकेट नहीं मिला, लेकिन दोस्तों तीन से चार ओवर की कंफर्म बॉलिंग आपको हसन अली डाल के देंगे, कभी भी आपको गुच्छों में विकेट निकाल के दे सकती है। तो जीएल के कॉम्बिनेशन में हसन अली को आप अपनी टीम में जरूर से कवर करके चल सकते हो। बाकी दोस्तों इस टीम की तरफ से इंपॉर्टेंट प्लेयरों की बात की जाए तो लिटन दास हो गया, साथ साथ मोहम्मद रिजवान, दोनों को कवर करके चल सकते हो। इमरान काइल्स हो गया, जॉनसन चार्ल्स हो गया और साथ साथ जाकर अली में से कोई भी एक प्लेयर आप अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। तीनों ही आपके लिए और इस पिक इस मैच में रहेगी। खुशदिल शाह, मोसादेक हुसैन दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से ट्राई करके चला और तनवीर इस्लाम को अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। अबू अरिंदर हो गया, उनका इस्लाम हो गया और हसन अली, तीनों ही और पिक रहेंगे। चाहो तो किसी एक प्लेयर को कवर करके चल सकते हो, बाकी तीनों प्लेयर को जीएल के कॉम्बिनेशन में आप जरूर से ट्राई करके चला। बाकी दोस्तों सीओवी की टीम की तरफ से अगर बेंचिंग में कोई भी अपडेट मिलेगी तो वो मिलेगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर दोस्तों आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो केवल पाँच सौ लाइक का टारगेट है, मोटिवेशन के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना और फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अब बात कर लेते हैं दोस्तों क्या रहेगी एस वाई एल की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। तो इस टीम की तरफ से मोहम्मद हरीस है वो आपको लगातार ओपन करवा के दे रहे हैं। लास्ट मुकाबले में चौवालीस बनाए, उससे पहले दोनों मुकाबले बुरी तरह से फ्लॉप रहे। ओवरऑल टी ट्वेंटी में बीस की ओर से रन करवाते हैं, ऑरेंज पिक रहेगी। मेरे अकॉर्डिंग दोस्तों ओनली जीएल ट्राई करके चला हरीश को।
बाकी स्मॉल लीग में आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकते हो। नजमुल हुसैन सेंटो आपको ओपन करवा के दे रहे हैं और इस प्लेयर की फॉर्म है वो काफी लाजवाब चली है। हालांकि लास्ट मुकाबले में ज्यादा कुछ नहीं करवा पाए, केवल बारह बनाए। सेकंड लास्ट मुकाबले में सत्तावन प्लस एक विकेट, थर्ड लास्ट मुकाबले में उन्नीस और फोर्थ लास्ट मुकाबले में अड़तालीस बनाए। इंपॉर्टेंट पिक रहेगी नजमुल हुसैन सेंटो। स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकती हो। जाकर सॉरी गाइस जाकिर हुसैन है, लास्ट मुकाबले में एक, सेकंड लास्ट मुकाबले में दस और थर्ड लास्ट मुकाबले में बीस रन की नहीं खाली। हालांकि लास्ट के दो से तीन मुकाबले में जाकिर हुसैन की फॉर्म इतनी अच्छी नहीं रही है, लेकिन दोस्तों एक हार्ड हिटर प्लेयर है, टॉप ऑर्डर में आपको बैटिंग करवा के देंगे तो अपनी टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हो। वही बात की जाए दोस्तों मुस्तफिकुर रहीम की, रहमान रहीम के दोस्तों सत्ताईस छह और अट्ठाईस रन की नहीं खेल की दी है लास्ट के तीन से मुकाबलों में। और इस पिक रहेगी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में कवर करके चल सकते हो। इमाद वसीम लास्ट मुकाबले में तीन, सेकंड लास्ट मुकाबले में दो, थर्ड लास्ट और फोर्थ लास्ट मुकाबले में एक एक विकेट निकाल के दिया है। साथ साथ जब जब बैटिंग का मौका मिलता है तो अच्छी खासी बैटिंग भी करवा के देते हैं। इमाद वसीम आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, इंपॉर्टेंट रहेंगे। स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। तिसारा परेरा लास्ट मुकाबले में इक्कीस बनाए, प्लस तीन ओवर की बॉलिंग डाली, विकेट नहीं मिला, लेकिन सेकंड लास्ट मुकाबले में एक और थर्ड लास्ट मुकाबले में दो विकेट निकाल के दिए। तीन से चार ओवर की बॉलिंग आपको डाल के देंगे। तिसारा परेरा इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से ट्राई करके इतना। अकबर अली को आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकते हो। मुस्तफा लास्ट मुकाबले में विकेट लेस रहे, लेकिन दोस्तों उससे पहले हर मैच में आपको लगातार कंटिन्यू विकेट निकाल के दे रहे हैं, दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट निकाल के दिया है। इंपॉर्टेंट रहेंगे मुस्तफा, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। मोहम्मद आमिर को तो सीधा सीधा कवर करके चल लेना दोस्तों। कंप्लीट आपको चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे। इस सीजन पांच मैचेज में सात विकेट निकाल के दे चुके हैं, तो डेफिनेटली कवर करके चल सकती हो। नूरुल हसन है लास्ट मुकाबले में चार ओवर की बॉलिंग, एक विकेट, और इस पिक रहेगी। स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में कवर करके चल सकती हो। रुबेल हसन ने भी लास्ट मुकाबले में चार ओवर की बॉलिंग डालती हुई एक विकेट निकाला, और इस पिक रहेगी। स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में आप कवर करके चल लेना दोस्तों। बाकी इस टीम की तरफ से भी मैचेज में अगर कोई भी अपडेट मिलेगी तो वो मिलेगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ये तो हो गया दोस्तों दोनों टीमों का स्टेट वाइज एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस और कुछ अपने कैप्टन वाइस कैप्टन के रोटेशन के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों विक्की सेक्शन में मोहम्मद रिजवान आपको ओपन करवाते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट मुकाबले में सैंतीस रन की इनिंग के लिए इंपॉर्टेंट पिक इस मैच में भी रहेगी, जरूर से कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके इतना। मुस्तफिकुर रहमान का थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर नीचे रहेगा, लेकिन दोस्तों हर मैच में एक ओरेंज सा प्रदर्शन आपको कंटिन्यू करवा के दे रहे हैं। ओरेंज पिक रहेगी, स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में आप कवर करके चल सकते हो। मोहम्मद अरीस आपको लगातार ओपन करवा के दे रहे हैं। लास्ट मुकाबले में चौवालीस रन की इनिंग खेली, उससे पहले दोनों मैचेज में छह छह रन की इनिंग खेल के आ रहे हैं। मिस एंड हिट टाइप के प्लेयर है दोस्तों, कभी भी आपको एक बड़ी इनिंग लगा के दे सकते हैं। तो मोहम्मद अरीस को दोस्तों जीएल के कॉम्बिनेशन में जरूर से कवर करके इतना स्मॉल लीग में आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकते हो। बैटिंग ऑर्डर में बात की जाए लिटन दास लास्ट के दो मैचेज में फॉर्म अच्छी चली है, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके चला। बाकी दोस्तों अगर आप रिस्क लेना चाहो तो इस मैच में लिटन दास को स्मॉल लीग से आप ड्रॉप करके ओनली जीएल भी ट्राई करके चल सकते हो। जीएल में एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए हर मैच में रहेंगे लिटन दास है।
नजमुल हुसैन सेंटो आपको लगातार ओपन करवा के दे रहे हैं और इस प्लेयर की फॉर्म अच्छी चली है। हालांकि लास्ट मुकाबले में केवल 12 रन बना पाए, लेकिन उससे पहले फॉर्म अच्छी चली है। स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में आप नजमुल हुसैन सेंटो को कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकती हो। जाकिर हुसैन भी आपको हर मैच में अच्छा करवा के दे रहे हैं, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके चला। कुछ दिल से आपको बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करवा के देंगे और फॉर्म अच्छी चली है। लास्ट मुकाबले में भी 2 विकेट निकाल के दिए, सेकंड लास्ट मुकाबले में 1 विकेट, बैटिंग में भी अच्छा करवा के दे रहे हैं। तो खुश दिल शाह को स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी अपनी टीम में ट्राई करके चल सकती हो। इमरान काइल साहब के लिए एक ओरेंज पिक रहेगी, स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में कवर करके चला। तो ही दर्द दोस्तों लास्ट मुकाबले में अवेलेबल नहीं थी, लेकिन इस प्लेयर की फॉर्म है वो काफी लाजवाब चली है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रही, कैप्टन वाइस कैप्टन आप अपनी टीम में जरूर से तौहीद अड्डे को ट्राई करके चल सकते हो। ये प्लेयर आपको डेफिनेटली इस मैच में अवेलेबल मिल जाएगा। बात की जाए दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में, इमाद वसीम अच्छा करवा के दे रहे हैं लास्ट के 3 से 4 मैचेज में, इंपॉर्टेंट रहेंगे। स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में इमाद वसीम को आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकते हो। तो सारा परेरा हो गया, साथ साथ दोस्तों मोसादेक हुसैन हो गया, दोनों ही ओरेंज पिक रहेगी। दोनों प्लेयरों में से कोई भी एक प्लेयर आप अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो, या फिर दोस्तों यहाँ पे तौहीद हृदय इस मुकाबले में अवेलेबल नहीं रहते, उस कंडीशन में तिसारा परेरा को आप अपनी टीम में सीधा सीधा कवर करके चल सकती हो दोस्तों। लेकिन फिलहाल के लिए दोस्तों अपनी सेम टीम के साथ जा रहा हूं, यहां पर तौहीद हृदय को कवर करके चलाऊं, तीसरा पेरा या मोसादेक हुसैन में से कोई एक प्लेयर जरूर से कवर करके चला, दोनों ही आपको बैट और बॉल दोनों करवाते हुए नजर आ जाएंगे। बात की जाए दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में, मोहम्मद आमिर लास्ट मुकाबले में 1 विकेट निकाला, सेकंड और थर्ड लास्ट मुकाबले में 2-2 विकेट निकाल के दिए। कंप्लीट 4 ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके चला। बात की जाए दोस्तों आर हुसैन की, तो लास्ट मुकाबले में बॉलिंग डाली नहीं, सेकंड लास्ट मुकाबले में 1 विकेट निकाल के दिया, और इस पिक रहेगी स्मॉल और ग्रैंड लीग दोनों में कवर करके इतना। एच अली को आज सीजन फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चली है दोस्तों, जीएल ट्राई करके इतना स्मॉल लीग में आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकते हो। मुस्तफा की बात की जाए तो दोस्तों एक और ऐसा प्रदर्शन आपको हर मैच में कंटिन्यू करवा के दे रहे हैं, कंप्लीट आपको 4 ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी इस मैच में भी, तो जरूर से कवर करके चल सकते हो। रहमान राजा इस मुकाबले में लास्ट मुकाबले में दोस्तों अवेलेबल नहीं थे, अगर अवेलेबल रहते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से ट्राई करके चला। फारूकी को भी आप अपनी टीम में सीधा सीधा कवर करके चल सकते हो। अबू हरिंदर को जीएल ट्राई करके चला, स्मॉल लीग में आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। नजमुल इस्लाम भी इस मैच में रिस्क की पिक रहेगी। तनवीर इस्लाम है दोस्तों, इनका प्रदर्शन अच्छा चल रहा है, लास्ट मुकाबले में 2, सेकंड लास्ट मुकाबले में 4 विकेट निकाल के दिए, अभी तक 2 मैचेज में 6 विकेट निकाल के दी है, कंप्लीट 4 ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। बाकी नीचे के सभी प्लेयर आपके लिए रिस्की रहेंगे, ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से आप काफी आसानी से ले सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर दोस्तों आपको हमारा स्टेट एनालिसिस अच्छा लगा है तो वीडियो को like comment and share subscribe जरूर से कर देना दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दोस्तों जय हिंद जय भारत।